दस्तक ना दी हो, लेकिन अब सोलहवें बिहार विधानसभा का मानसून सत्र का आगाज 20 July से होने वाला है और बिहार विधानसभा का मानसून सत्र इस बार काफी हंगामेदार होने के आसार साफ-साफ नजर आ रहे हैं। जहां इस सत्र में सरकार को घेरने के लिए विपक्ष ने अभी से अपनी कवायद शुरू कर दी है, वहीं सत्ता पक्ष ने अपने सरकार के जरूरी कामकाज निपटाने के साथ-साथ शराबबंदी कानून में संशोधन के लिए मानसून सत्र में विधेयक पास कराकर शराबबंदी कानून का नया संशोधित रूप लागू कर देने की तैयारी में जुटती हुई नजर आ रही है।
दौर में यह मानसून सत्र में जो शुरू हो रहा है, इसमें सबसे बड़ी कि हमारे बिहार को सुखाड़ग्रस्त घोषित करें, क्योंकि अभी तक जितना पानी हम हमें चाहिए था, वर्षा होना चाहिए था, वह वर्षा नहीं हो पाया, जिसके कारण के सुखाड़ग्रस्त घोषित करने के लिए हम लोग सबसे बड़ा। और क्या आप अभी तक उपाय किए हैं, डीजल का व्यवस्था किए हैं कि नहीं? किसानों का जो मोरी बिचड़ा मर रहा है, आप किसानों को जो है क्या दे रहे हैं, लाभ क्या दे रहे हैं? ये सब कई को हमारे पास है जो सरकार कभी आज तक न तो जवाब दे पाई है, न तो जवाब दे पाएगा। हम तो पूछना चाहते हैं कि आदरणीय tejswai yadav जब से प्रतिपक्ष के नेता बने हैं तो हजारों जो है सवाल दागने का काम किया nitish kumar और sushil modi को, लेकिन एक भी सवाल का जवाब आज तक sushil modi और nitish kumar जी नहीं देने का काम किए।
विधानमंडल के मानसून सत्र में विपक्ष को यह अधिकार प्राप्त है कि जनता के सवालों को वह उठाए और कानून व्यवस्था पर तो निश्चित रूप से उठाना चाहिए। यह भी उठाना चाहिए कि धर्मनिरपेक्षता की रक्षा के लिए भ्रष्टाचारी होना आवश्यक है, संपत्ति सृजन करना आवश्यक है। ये सारे मामले जिन सवालों को विपक्ष उठाएगा सरकार बिंदुवार जवाब देगी। लेकिन उम्मीद हमारा यह है कि विपक्ष अगर सवाल उठाए तो सदन को बाधित न करे, बल्कि सदन में हर प्रश्न का जवाब सुने, पूरक प्रश्न पूछे, एक एक सवाल का जवाब देंगे और राजनीतिक पोस्टमार्टम भी करेंगे।
और इसी मामले पर ज्यादा जानकारी के लिए और बातचीत के लिए हमारे साथ संवाददाता नवनीत पटना से सीधे हमारे साथ जुड़ गए हैं। नवनीत, जिस प्रकार से मानसून तो अभी आया नहीं है बिहार में, लेकिन मानसून सत्र आने वाला है और इसको लेकर हंगामेदार रहेगा निश्चित तौर पर सत्र। क्या लगता है कि सत्ता पक्ष के पास तो कोई आ, मुद्दा जरूर ऐसा होगा नहीं जिसपे वो अपनी बचाव करेगी? बचाव तब करेगी जब विपक्ष की तरफ से कुछ आरोप प्रत्यारोप होगा। विपक्ष के पास अभी सबसे बड़ा मुद्दा क्या है जिसको लेकर मानसून सत्र में घेरा जा सकता है सत्ता पक्ष को? नवनीत।
देखिए खुशबू, निश्चित तौर पे बिहार जो है मौसम की बेरुखी झेल रहा है और बिहार में मानसून जो है वो पूरी तरह रूठा हुआ है और बिहार में सामान्य से बेहद कम बारिश हुई है, नतीजा बिहार सूखे की ओर अग्रसर है। तो निश्चित तौर पे मानसून सत्र में मानसून बिहार में न आना यही सबसे बड़ा मुद्दा है और इसी मुद्दे पर कहीं ना कहीं विपक्ष जो है इस बार सरकार को घेरने की कोशिश में है कि आखिर बिहार में सूखे की स्थिति है और अभी तक किसानों को डीजल सब्सिडी के नाम पे कुछ नहीं मिल रहा है। तो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं जो बिहार में सूखे के हालात बने हैं वो सरकार के लिए एक बड़ी मुसीबत का सबब होगा और निश्चित तौर पे विपक्ष ने साफ कर दिया है कि सूखे के सवाल को लेकर के सदन के अंदर सरकार को घेरा जाएगा। इसके अलावा बिहार में बिगड़ती विधि व्यवस्था और जिस तरह महिलाओं पे अत्याचार और उनका यौन शोषण के मामले आ रहे हैं, निश्चित तौर पे वो भी बिहार के लिए एक बड़ी समस्या है, क्योंकि जिस तरह राष्ट्रीय महिला आयोग और बिहार में महिला आयोग ने जिस तरह कई मामलों पे संज्ञान लिया और पुलिस की भूमिका पर सवाल उठे, तो निश्चित तौर पे ये तमाम सवाल हैं जिनको लेकर के सरकार को सदन के अंदर या सदन के बाहर जवाब देना होगा और विपक्ष इन तमाम चीजों को लेकर के सरकार को घेरने का प्रयास करेगा। तो निश्चित तौर पे कह सकते हैं कि मानसून सत्र का जो आगाज 20 July से होगा, निश्चित तौर पे इस सत्र के काफी हंगामेदार रहने के आसार हैं, क्योंकि इसके शुरू होने से पहले ही जो सत्ता पक्ष और विपक्ष ने अपने तेवर दिखलाए हैं उससे साफ लग रहा है कि यह यह जो सत्र होगा ना सिर्फ हंगामेदार होगा बल्कि विपक्ष और सत्ता पक्ष कई ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर के इनकी भिड़ंत होगी और निश्चित तौर पे सभी लोगों को उम्मीद है कि ये जो दोनों पक्षों की भिड़ंत होगी वो जनता के हित में होगी, जनता के सवालों को लेकर के होगी और इसका लाभ भी जनता को मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि इस पूरे मानसून सत्र में सरकार की भूमिका कैसी रहती है, विपक्ष की भूमिका कैसी रहती है और कितनी रचनात्मक भूमिका दोनों निभाते हैं ताकि बिहार विकास के रास्ते पर अग्रसर हो, जनता के हित के काम हो और जनता के सवालों का जवाब सरकार दे, ये सबको उम्मीद है। लेकिन सत्र काफी छोटा है, पांच दिनों का सत्र है, निश्चित तौर पे सत्र संक्षिप्त है, इसलिए जाहिर तौर पे बहुत ऐसे सवाल हैं जो अनुत्तरित रह जाएंगे या बहुत ऐसे मुद्दे हैं जिनको समय नहीं मिलेगा सदन के पटल पे आने का। तो निश्चित तौर पे जनता के कई ऐसे मुद्दे हैं, कई ऐसे जनता के जनहित से जुड़े सवाल हैं जो कहीं ना कहीं सरकार उनको पीछे छोड़ेगी। लेकिन विपक्ष का साफ तौर पे कहना है कि सरकार ने इसीलिए सत्र को छोटा रखा है ताकि जनता के जो जनता की जवाबदेही है उससे सरकार बचे और जो सरकार की विफलता है उसे उसको सरकार अपने आप को बचा सके। तो निश्चित तौर पे अगर सत्र लंबा होता तो विपक्ष सरकार की खिंचाई करता, जनहित के कई मुद्दे उठते, लेकिन सत्र संक्षिप्त है तो निश्चित तौर पे सरकार की जो मंशा है उस पर सवाल बिल्कुल उठ रहा है और निश्चित तौर पे विपक्ष इन तमाम चीजों को लेकर के सरकार को घेरने की कोशिश में है। देखना यही है कि सत्ता पक्ष किस तरह विपक्ष के सवालों का सामना करता है और किस तैयारी के साथ मंत्री जवाबों को लेकर के सदन के अंदर आते हैं और वो जो जवाब है विधायकों के, वो जवाब किस तरह पटल पर रखे जाते हैं। तो निश्चित तौर पे इस सत्र को लेकर के बिहार को काफी उम्मीदें हैं। देखना यही है कि यह सत्र कितना हद तक सकारात्मक और रचनात्मक हो पाता है ताकि इसका लाभ बिहार को मिले। जी
नवनीत, कहीं ना कहीं जिस प्रकार से शराबबंदी कानून की बात अगर करें, उसमें संशोधन करने की प्रक्रिया है और सरकार की ये कोशिश होगी सत्ता पक्षों की बिल को पास करा लिया जाए। इस मुद्दे पर भी विपक्ष कहीं से नहीं छोड़ने वाली सत्ता पक्ष को, क्योंकि कहीं ना कहीं संशोधन का मतलब ही यही होता है कि आपने कुछ ना कुछ गलती की थी जिसको आप सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। तो सत्ता पक्ष अपने आप में सवालों के घेरे में है शराबबंदी कानून को लेकर।
देखिए, निश्चित तौर पे सरकार के लिए इस मौजूदा मानसून सत्र में दो विधेयक जो हैं वो सबसे अहम हैं और उसमें से सबसे बड़ा विधेयक है जो शराबबंदी कानून में संशोधन को बिहार कैबिनेट ने पास किया है। उस संशोधन प्रस्ताव को सदन के पटल पर रखा जाएगा और निश्चित तौर पे चूंकि nitish kumar की ये बेहद महत्वाकांक्षी योजना रही है, बिहार में पूर्ण शराबबंदी प्रभावी है, लेकिन जो इसकी खामियां हैं और जिन खामियों को दूर करने का प्रयास इस बदलाव के जरिए किया गया है उसको भी लेकर के विपक्ष और कई लोग जो हैं वो सवाल उठा रहे हैं कि आखिर कोई शराबबंदी में पहली बार शराब पीते हुए पकड़ा जाता है तो पहले था कि वो आजीवन कारावास उसको होगी, अब उसको बोला जा रहा है कि तीन महीने की सजा होगी या पचास हजार जुर्माना होगा। तो पचास हजार जुर्माने की राशि काफी बड़ी राशि होती है और कई ऐसे गरीब लोग हैं जो इस राशि को अदा नहीं कर सकते हैं। तो इसको लेकर के भी विपक्ष जो है वो सवाल उठा रहा है, आम लोग भी सवाल उठा रहे हैं। तो निश्चित तौर पे सरकार को अभी भी शराबबंदी को लेकर के जो संशोधन होने हैं वो संशोधन कोई बहुत आमूलचूल परिवर्तन लाने वाले नहीं है। निश्चित तौर पे इन तमाम चीजों को लेकर के विपक्ष की सरकार की तमाम चीजों पे नजर होगी। इसके अलावा जो अपना अनुपूरक बजट nitish kumar के लिए पास कराना वो चुनौती है, क्योंकि उससे भी सरकार को जो अ, प-, कुछ पैसे आएंगे या जो अन्य विभागों के पैसे जो हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं तो वो पैसों की प्राप्ति होगी अगर अनुपूरक बजट पास होता है। तो निश्चित तौर पे सत्ता पक्ष के लिहाज से भी ये जो सत्र है काफी अहम है निश्चित तौर पे। लेकिन जब ये जो शराबबंदी संशोधन विधेयक जब पटल पर रखा जाएगा तो सरकार को तमाम चीजों का बिंदुवार ब्यौरा सदन के पटल पर रखना होगा। निश्चित तौर पे विपक्ष इस मामले को लेकर के सरकार की खिंचाई करने से बाज नहीं आएगा। और जिस तरह अभी ही मुख्य विपक्षी दल राजद ने अपने तेवर दिखलाए हैं और उसका साफ तौर पे कहना है कि बिहार में शराबबंदी पूरी तरह विफल हो चुकी है, nitish kumar को अपने तमाम चीजों को सोचने की जरूरत है और इसके जरिए वो कहीं ना कहीं अपनी विफलता पर पर्दा डालने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये तमाम चीजें जाहिर करती है कि विपक्ष इन चीजों को लेकर के सत्ता पक्ष को यूं ही बकसने वाला नहीं है। इन तमाम चीजों पर सरकार को विधानसभा और विधान परिषद दोनों में विपक्ष घेरने का काम करेगा। जी।
जी बिल्कुल। और नवनीत, एक आखिरी सवाल ये भी है कि मानसून सत्र है, काफी इंपॉर्टेंट होता है कोई भी सत्र, क्योंकि एक एक सत्र ऑर्गेनाइज करने में लाखों करोड़ों रुपए खर्च होते हैं, वो भी जनता के होते हैं। तो जरूरत इस बात की जरूर होगी कि मानसून सत्र में जनता से जुड़े कुछ मुद्दे हो, उन पर बातचीत हो, चर्चा हो, कुछ अच्छे नियम कानून बने जिससे जनता का भला हो। और चाहे सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, दोनों की जिम्मेदारी उतनी ही है ये तो तय है कि राज्य में अपराध का ग्राफ बहुत बड़ा है, चाहे बात महिलाओं से जुड़े हुए हो या हत्या, बलात्कार, रेप सबसे जुड़े हुए मामले हो या फिर शराबबंदी कानून हो, विपक्ष घेरने की कोशिश जरूर करेगा, लेकिन सत्ता पक्ष और विपक्ष इन दोनों को यह समझ लेना चाहिए कि मानसून सत्र है, काफी इंपॉर्टेंट है, काफी छोटा है। जरूरत इस बात की है कि जनता से जुड़े मुद्दे ही सबसे ज्यादा सर्वांगीण हो और उन पर बात विचार हो।
देखिए, निश्चित तौर पे बिहार विधानमंडल में जो मानसून सत्र शुरू हो रहा है तो निश्चित तौर पे जनता के चुने हुए प्रतिनिधि हैं, जनता के मुद्दों को लेकर के सदन के अंदर ये तमाम लोग पहुँचे हैं और कहीं ना कहीं इनके अपने क्षेत्र की जनता की ढेर सारी उम्मीदें हैं, ढेर सारी समस्याएँ हैं जिन जिनका निपटारा इस सदन के जरिए होना है। तो निश्चित तौर पर जितनी रचनात्मक भूमिका दोनों ही दोनों ही पक्षों की होगी उतने ही सकारात्मक जो है वो सदन की कार्रवाई चलेगी। निश्चित तौर पर सत्ता पक्ष और विपक्ष को गतिरोध होना चाहिए, गतिरोध ऐसी बात नहीं है, विपक्ष का काम है गतिरोध खड़ा करना, अपने सवाल खड़ा करना, लेकिन सरकार को भी आगे आना चाहिए, उन तमाम सवालों का जवाब देना चाहिए। तो निश्चित तौर पे अगर रचनात्मक विपक्ष या रचनात्मक सत्ता पक्ष अपनी जो जो संवैधानिक भूमिका है उसका निर्वहन करते हैं तो निश्चित तौर पे बिहार के लोगों का जो उद्देश्य है वो काफी हद तक पूरा होगा। क्योंकि जनता की खून पसीने की कमाई है, उससे ये सदन की कार्रवाई चलती है, लाखों करोड़ों रुपए इस पे खर्च होते हैं। तो निश्चित तौर पे जनता को यही उम्मीद रहती है कि सदन सामान्य तरीके से चले, उनके जो समस्याएँ हैं, उनके जो सवाल हैं, उन तमाम सवालों पर सरकार का ध्यान आकृष्ट होना चाहिए और उनके निपटारे की दिशा में सरकार का प्रयास होना चाहिए। तो निश्चित तौर पे मानसून सत्र काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखना यही है कि सत्ता पक्ष और विपक्ष अपने गतिरोध में कहीं ना कहीं जनता के सवालों को पीछे छोड़ देते हैं या उन तमाम सवा-, सवालों को लेकर के आगे बढ़ते हैं और ये सदन काफी सफल हो इस दिशा में प्रयास करते हैं। हो सकता है कि ये जो मानसून सत्र शुरू होगा उससे पहले जो स्पीकर हैं वो सर्वदलीय बैठक भी बुलाते हैं, तो निश्चित तौर पे ये तमाम चीजों को ध्यान में रखा जाएगा, एक रूपरेखा सदन को चलाने की तय होगी और निश्चित।
जी बिल्कुल नवनीत, बहुत बहुत धन्यवाद इन तमाम जानकारियों के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो बिहार विधानसभा का मानसून सत्र 20 July से शुरू होगा और देखना होगा कि इस सत्र में चाहे सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, दोनों अपनी जिम्मेदारी कितनी दिखाते हैं, क्योंकि किसी भी मुद्दे और बहस से बड़ा मुद्दा है जनता से।